Ji Lokesh sir, good afternoon.
Good afternoon, how are you sir?
Sir एकदम अच्छे सर। एक बार निफ्टी और बाजार को देखिए सर, गजब का प्रेशर।
हाँ, निफ्टी या बाजार की अगर हम बात करें ना अभिषेक, तो एक्चुअली आप देखोगे आज छोटा वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है मार्केट में, और इसका रीज़न ये है क्योंकि आज छोटी दिवाली है तो मार्केट में पार्टिसिपेशन कम है। आने वाले 3-4 दिन छुट्टियां हैं, कल परसों तरसों और संडे। कल का 1 घंटा अगर छोड़ दें तो 4 दिन की छुट्टियां हैं। तो अभी because of that अभी मार्केट कोई भी डायरेक्शन लेना नहीं चाह रहा, इसीलिए एक ही रेंज में आप सुबह से देखोगे एक बार ऊपर एक बार नीचे आ रहा है और बीच में जाके फंस रहा है मार्केट।
जी
तो ये ऐसा ही रहेगा। कल मोरत ट्रेडिंग है, अच्छा स्टॉक बाई कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, हम तो यही मानेंगे। प्लस उसके बाद आप मंडे से वापिस आपको नया मूव, नया डायरेक्शन आपको देखने को मिलेगा और मंडे से आपको डायरेक्शन क्लियरिटी आ जाएगी जब हम किस लेवल तक जा रहे हैं, 17,500 की तरफ जा रहे हैं या 19,000 की तरफ जा रहे हैं, वो हम मंडे के बाद से आइडेंटिफाई कर पाएंगे।
ठीक है सर। सर एक बार आगे बढ़े, बैंक निफ्टी की ओर बढ़े, उससे पहले एक बार निफ्टी में सपोर्ट 17,600 या 500। लोकेश?
मैंने आपको लास्ट वीक भी बताया था, हमें buy on sell on rise दिख रहा है जब तक 18,050 ना सही से क्रॉस हो और क्लोजिंग बेसिस पे, तो हमने बात की थी इस बारे में। वहां से आप देखो 17,600 का हमने स्टॉप लॉस दिया था, वो वहां भी नहीं आया और उसके बीच में ही अभी चल रहा है। जब तक ये 18,050 18,100 का क्लोजिंग बेसिस पे क्लोज ना हो निफ्टी, तब तक अप ट्रेंड हमें नहीं दिख रहा शॉर्ट टर्म बेस पे। Long term base, mid term base पे हम अभी भी बुलिश हैं। और आपको जैसे मैंने 20,000 का टारगेट बताया है निफ्टी में, आने वाले बजट मंथ में हमें ये आते हुए दिखेगा। If you remember हमने ये बात की है।
हाँ सर, मुझे बखूबी वो आपकी बात याद है सर। एक बार थोड़ा सा सपोर्ट लेवल में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा था सर, वही मैंने आपसे एक बार सपोर्ट लेवल।
17,500 से 17,600 ये एक सपोर्ट लेवल है, ये जल्दी से नहीं टूटना चाहिए।
जी
अगर ये टूटता है तो और 300 पॉइंट का करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है, बट हमें जितना हमें समझ में आ रहा है ये इतनी जल्दी से नहीं टूटेगा।
ठीक है, तो 17,000 जो 500 600 लेवल का सपोर्ट है वो इतनी जल्दी नहीं टूटेगा और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है निफ्टी में देखने को मिल रहा है। आगे 18,050 18,000 का एक रेसिस्टेंस इसे तोड़ता है तो आगे निफ्टी एक अच्छी मूव दिखा सकता है। फिलहाल क्रूशियल लेवल हमारा सपोर्ट 17,600 17,500, इसे निफ्टी ना तोड़े वरना लुढ़कता हुआ 200-300 पॉइंट नीचे आता दिख सकता है। पर कोई आशा अभी नहीं है कि इतने स्ट्रॉन्ग लेवल को निफ्टी तोड़े, क्योंकि इतने वोलेटाइल मार्केट में अभी तक इस सपोर्ट ने निफ्टी ने सपोर्ट को टच तक नहीं किया है। फिलहाल 17,843 पर कारोबार करता हुआ निफ्टी एक डाउन ट्रेंड इंट्राडे में 46-47 अंकों का अभी आपके स्क्रीन पर भी देखने को मिल रहा होगा। सर आगे बैंक निफ्टी पर एक बार अपना छोटी सी एक टिप्पणी रखते हैं लोकेश सर।
बैंक निफ्टी भी हमें अच्छा लग रहा है अभिषेक। अगर आप देखोगे 39,500 के करीब, 400 500 के करीब अभी बैंक निफ्टी चल रहा है और ये रेंज अच्छा है।
जी
अच्छा खासा करेक्शन 1500 पॉइंट का ऑलमोस्ट हो चुका है बैंक निफ्टी में। अभी पीसीआर भी बिलो 1 है जो दिखा रहा है ओवरसोल्ड जोन में है जैसे निफ्टी का था। तो बैंक निफ्टी हमें लगता है 29,200 29,100 के करीब अच्छा खासा सपोर्ट है। यहाँ ये जल्दी से नहीं टूटना चाहिए। यहाँ से वापिस आपको मंडे, आज के एसबीआई का रिजल्ट भी बहुत अच्छा है, तो मंडे ऑनवर्ड हमें लगता है आपको अच्छा मूव आपको बैंक निफ्टी में भी देखने को मिलना चाहिए।
ठीक है, तो बैंक निफ्टी में भी एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा। फिलहाल निफ्टी के अगर सपोर्ट की बात करें तो 39,100, 39,200 के 200 का सपोर्ट लेवल निफ्टी में बना हुआ है। एक स्ट्रॉन्ग, माफ कीजिएगा bank Nifty, thank you sir, bank Nifty एक माफी चाहूंगा, बैंक निफ्टी की बात हो रही है।
बैंक निफ्टी।
39,100, 39,200 का एक सपोर्ट लेवल है। करंट मार्केट प्राइस 39,460, 39,458, 57, 58 ऐसे चल रहा है। मार्केट थोड़ा वोलेटाइल दिख रहा है सर एक, लेकिन इसमें बिकवाली जो है 400, 450 अंकों की देखने को मिल रही है बैंक निफ्टी में सर।
जी जी जी। सर ये 1% ओनली। अगर आप देखोगे 5000 पॉइंट चला है बैंक निफ्टी एक महीने के अंदर। हम सितंबर मंथ में, सितंबर का आखिरी अक्टूबर मंथ में हम 36,000 के लेवल पे थे, वहां से हमने 42,000 लेवल देखा है।
जी
तो आप वो देखो, जब 5,500 कोई चीज चलता है, 4,500 5,000 पॉइंट, तो 1,000 1,500 पॉइंट कोई मायने नहीं रखता है।
जी
वो छोटा सा करेक्शन हमेशा होगा। ये ट्रेडर को मान के चल रखना पड़ेगा जो एक तरह से कभी भी मार्केट ऊपर नहीं जा सकता।
जी, तो एक छोटा सा करेक्शन जो है देखने को मिलेगा। वैसे जितना अपट्रेंड मूव दिखाया उसके कंपेयर में एक छोटा सा करेक्शन इसे ले सकते हैं सर। ऊपरी रेसिस्टेंस
5,500 पॉइंट का मूव था, 1,000 पॉइंट 1,500 पॉइंट तो टूटना ही है।
या टूट, जी सर टूटेगा ही, एक छोटा करेक्शन दिखाएगा ही। और ये एक सर इसको एक हेल्दी करेक्शन भी कह सकते हैं लोकेश सर।
जी जी, ये हेल्दी करेक्शन है सर, हेल्दी करेक्शन है।
जी अच्छा सर, ये बैंक निफ्टी में आप रेसिस्टेंस 40,160-70 पे देख रहे हैं या 40,300?
नहीं सर, मैं बैंक निफ्टी में रेजिस्टेंस अभी नहीं देख रहा हूँ, क्योंकि ऊपर की तरफ शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस 40,200 40,100 में जरूर है, मैं मानता हूँ।
जी जी
बट एक बार ये मूव आने स्टार्ट होगा तो आपको 2-2,500 पॉइंट वापस ऊपर आते हुए दिखेगा with in a few days. वो आपको टाइम नहीं लगेगा, वो उतनी जल्दी ही आपको ऊपर आते हुए दिख जाएगा।
जी
तो इतना बड़ा रेजिस्टेंस नहीं है शॉर्ट टर्म में, जो क्योंकि वॉल्यूम कम है अभी पिछले 10-12 दिन से, क्योंकि बहुत ऊपर आ चुका था, तो एक कंसोलिडेशन एंड छोटा करेक्शन आना लाजमी था, वही हमें देखने को मिला है। मंडे से हमारा रूट क्लियर होगा जी हम कौन से डायरेक्शन में आगे ट्रेड करेंगे वो उसके लिए। अभी हम स्टॉक स्पेसिफिक हैं, जो लॉन्ग टर्म स्टॉक्स हैं वो ही लेने की कोशिश कर रहे हैं इन धनतेरस और दिवाली में।
जी।
अभी ट्रेडिंग का कोशिश कम कर रहे हैं क्योंकि वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है। ट्रेडिंग का मूव हम मंडे ट्यूसडे के बाद ही ऑब्जर्व करेंगे क्या करना चाहिए। ट्रेडिंग अभी अवॉइड कर रहे हैं
ट्रेडिंग का भी है, मंडे ट्यूसडे के बाद ही एक डायरेक्शन सेट हो जाएगा मार्केट का, फिर ट्रेडिंग का भी एक बखूबी डायरेक्शन सेट होगा और ट्रेडिंग के लिए एक रास्ता, एक प्रोस्पेक्टिव, एक आशा है मार्केट में भी देखने को मिलेगा। फिलहाल bank Nifty healthy correction uptrend.
इस टाइम में ना अभिषेक क्या हो रहा है, अगर आप बाई साइड में ले रहे हो तो भी आपका स्टॉप लॉस चांसेस ज्यादा है हिट होने का, अगर आप सेल साइड भी ले रहे हो तो भी आपका चांसेस हिट हो रहा है स्टॉप लॉस का, because of volatility. इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपको कि ट्रेडिंग थोड़ा सा अवॉइड करें। अब मंडे ट्यूसडे के बाद हम जरूर देखेंगे। अब तो खत्म हो गया आज का दिन और 10-15 मिनट और है, और हम लास्ट वीक भी यही बात कर रहे थे आपके साथ, जब ट्रेडिंग थोड़ा सा कम करें। इन्वेस्टमेंट के लिए ये अच्छा अपॉर्चुनिटी है। मार्केट में जब सेल लगता है तो हमको बेचना नहीं, बाई करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। ये सेल है, दिवाली सेल है तो अच्छी बात है ना, दिवाली में सेल होनी चाहिए, तभी तो हम कुछ लेंगे लॉन्ग टर्म के लिए।
जी, दिवाली में सेल होनी चाहिए ताकि लॉन्ग टर्म के लिए हमारे पोर्टफोलियो खाली हो और हम कुछ ऐड करें लॉन्ग टर्म के लिए। ठीक है सर, आगे नीलेश जी, आपका सवाल कैनफिन होम। सर एक बार आपके कुछ रिकमेंडेशन हो या फिर दिवाली की कोई पिक्स हो तो बता दें, क्योंकि
हाँ सर, मैंने आपको लास्ट वीक प्रेस्टीज स्टेट बताया था, रियल एस्टेट स्टेट में मैंने आपको बताया था रियल एस्टेट में मैं बहुत ज्यादा बुलिश हूँ। हमने 430 में बात की थी, आज आप देखो 470 है, मार्केट करेक्शन है, मगर ये स्टॉक ऊपर चल रहा है।
जी
470 का भाव इसमें आपको आते हुए दिखेगा, आज आते हुए दिखा है। आज हमारा टारगेट 500 का इंटैक्ट है।
जी
अगर किसी दर्शक के पास है आपके तो उसको होल्ड रखें, और नया बाई अगर कोई करना चाहे तो इसी रेंज में भी बाई कर सकते हैं। हम अपने सेकंड टारगेट 530 से 550 वो भी बहुत जल्दी इसमें आ जाएगा। स्टॉप लॉस बढ़ा के आप 440 का कर लें, जो पुराने बायर हैं वो भी और जो नया बायर है वो भी।
ठीक है, तो दो तीन चीजें प्रेस्टीज स्टेट में, पहला टारगेट हिट, दूसरा आप इस लेवल पर भी 467 468 पर भी इसे बाई कर सकते हैं। जहां मार्केट डाउन ट्रेंड दिखा रहा है, प्रेशर दिखा रहा है, वहां प्रेस्टीज अच्छा उछाल दिखाया हुआ है और टारगेट हिट किया, सबसे बड़ी बात इतने वोलेटाइल मार्केट में।
यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस पर बाई कर सकते हैं। टारगेट 530, 550 के लिए, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके 440 लगा लें। ठीक है सर, आगे कोई आपके और पिक्स होंगे सर?
दूसरा हमने स्टॉक दिया था मेटल। मैंने आपको 3 सेक्टर की बात की थी, real estate, auto ancillary and metal.
जी
हमें 3 चीज अच्छी लगती है। तो हमने आपने वॉलेटाइल मार्केट में आपको याद हो मैंने बोला वॉलेटाइल मार्केट भी हमें लेना चाहिए, फिर भी लेना चाहिए। जो दूसरा स्टॉक था वो है JSL Hisar.
जी।
हमने 315 में ये टारगेट कॉल दिया था, 350 का टारगेट था। वो अचीव होने के बाद वापस 330 आया, तो वापस आपके चैनल में मैंने ये खरीदाया है और अभी वापस 340 ये चल रहा है। अब देखो मार्केट करेक्शन है, बट हमारे स्टॉक जो हम चूज कर रहे हैं वो अच्छी तरह से परफॉर्म कर रहा है।
जी ठीक है, तो अच्छी तरह से JSL Hisar भी परफॉर्म कर रहा है। 315 स्टॉक, 350 टारगेट ही, 330 पर फिर से ये कॉल पिक करने की सलाह, अभी 340 पर ट्रेड करता हुआ। सर जहां तक मैं एक बार सर JSL Hisar का टारगेट भी हमने क्या डिस्कस किया था एक बार बता दें।
हमने बात की थी 350, 370 और 400।
ठीक है, 350 10 अंकों की एक नीचे टारगेट से अब पहला टारगेट हिट करता हुआ आगे दिख सकता है, फिर दूसरा, तीसरा।
पहला टारगेट हमारा हिट हो चुका था, जिन्होंने मिस कर दिया था 330 में वापस हमने आपके चैनल में लास्ट वीक, इसी वीक में स्टार्टिंग में मंडे को I believe हमने खरीदा था। वापिस ये दूसरे 330 के करीब खरीदा था, 340 चल रहा है।
सर
350 का पहला, 370 का दूसरा, 400 का टारगेट हमारा इंटैक्ट है। इसका स्टॉप लॉस हमने 310 का रखा हुआ है।
बिल्कुल सर, 310 का स्टॉप लॉस, 330 पे अपने ये शेयर को एक्युमुलेट करने की सलाह दी थी। 340 पर अभी कारोबार करता हुआ आपके स्क्रीन पर JSL Hisar. Sir auto sector में हमारी जो आपकी जो वो रिकमेंडेशन एक बार।
जी, हमारे जो स्टॉक था ऑटो सेक्टर में SSWL,
जी सर।
ये हमने 1800 के लेवल पे दिया था। ये 1900 जाके वापिस नीचे आ गया है, 1740 के लेवल पे अभी चल रहा है। हमारा पहला टारगेट 1900 का था, वो तो हिट करने के बाद ये वापस नीचे आ गया 1740 में।
जी
तो ये भाव में वापस हमें ये अच्छा लगने लग गया है, तो इस भाव में इसको ले 1680 के करीब का स्टॉप लॉस रखें, वापस 1900 का टारगेट आपको आते हुए दिखेंगे 15 से 20 दिन के अंदर।
ठीक है, तो SSWL auto sector का स्टॉक अभी करंट मार्केट प्राइस 740, यहाँ पे एक्युमुलेट कर सकते हैं। इंट्राडे में 3 अंकों की एक ऊपरी बढ़त भी देखने को मिल रही है। अब यहाँ पे अगर आप पिक करते हैं तो आपको स्टॉप लॉस 1680 लगाना है और टारगेट 1900 तक देखने को मिल सकते हैं SSWL में। ठीक है सर। सर आगे कोई अपडेट आपके छूट गए हो तो बता दें, वरना हम व्यूअर्स।
जी, आप सर जो प्रेस्टीज स्टेज हमने दिया था वो हमने 500 का टारगेट दिया था for the time being of 1 month.
जी
अभी जो 470 चल रहा है, बट दिवाली टू दिवाली हम चाहते हैं आपका जैसा इसको लेना चाहें तो ले सकते हैं।
जी
इसका टारगेट 650 से 700 का हमें आते हुए दिख रहा है। SSWL जो हमने अभी दिया है आपको 1740 से 1900 का टारगेट, वो हमने 15 दिन से 1 महीने का दिया है। दिवाली का दिवाली हमारा ये पीक है और ये 2200 से 2300 का लेवल आपको आते हुए दिखेगा।
ठीक है। आगे सर जैसे साल में कोई अपडेट या फिर ये दो?
JSL sir 400, JSL sir मैंने 400 का ऑलरेडी दे चुका था, जो 5 से 6 महीने के टारगेट के हिसाब से।
जी ठीक है सर, तो जैसे साल 5 से 6 महीने के टारगेट 400 तक, माफ कीजिएगा 4 से 5 महीने का पिक आप लेके रखे, 400 तक का टारगेट।
हाँ, शॉर्ट टर्म टारगेट 350 का था, mid term 370 and long term में 400 का टारगेट हमने दिया था।
ji बिल्कुल सर, एक बार आपके जो दिवाली के पिक्स हैं उस पर एक बार हम थोड़ी ब्रीफ कर दें। जैसे पेस्ट्री स्टेट की बात हो रही थी, तो अगर दिवाली के लिए आप पिक करना चाहते हैं तो आपके टारगेट जो है इंटैक्ट हो जाएंगे 600 650 तक अगले दिवाली तक, यानी आप 600 650 तक के ये
जी 5, हाँ जी,
आगे ऑटो सेक्टर।
ऑलमोस्ट 40% का गेन देख रहे हैं।
बिल्कुल सर, SSW की जो बात हो रही थी 1900 का टारगेट था, 15 दिन से 1 महीने के बीच में ये टारगेट हिट होने की बात चल रही थी। अगर आप दिवाली से दिवाली के लिए पिक ये लेना चाहते हैं फिर ये कहीं ना कहीं 2200 2300 तक के टारगेट दे सकते हैं ये ऑटो सेक्टर के शेयर SSWL। ठीक है सर। सर एक बार व्यूअर्स के क्वेश्चंस की ओर मूव करें,
जी सर, जी आप मूव कर सकते
अगर कुछ अपडेट हो तो सर आप बता दें, फिर हम मूव करेंगे।
हैं। नहीं सर, अभी can bank एक और था हमारा जो टारगेट अचीव हो चुका है।
जी
जो सेकंड टारगेट था 210 का पहला टारगेट था, 230 का सेकंड टारगेट था, वो भी अचीव हो चुका है। अब 250 का जो थर्ड टारगेट है हम उसके ऊपर जाएंगे। नया बाइंग का अभी नहीं बताऊंगा। 170 से हम इसको ट्रैक कर रहे हैं आपके चैनल पे। 170 से हमने दिया था जब 210, 230 और 250 का टारगेट दिया था। तो हमारा लास्ट वीक जब बात हुई थी जब हमने बताया था 210 का टारगेट अचीव हो चुका है। आप देखो आज 230 का भी टारगेट आज ही अचीव हुआ है।
जी
आज 229, 228 लेवल पे जाके आया है, तो ऑलमोस्ट टारगेट अचीव है। सेकंड टारगेट भी ऑलमोस्ट अचीव है। हम थर्ड टारगेट के लिए अब जा रहे हैं। जो भी दर्शक इसको लेके रखे हैं उनको प्राइस को स्टॉप लॉस को बढ़ा के आप 207, 208 के करीब रख लें। हमारा बाइंग 170 का, तो प्रॉफिट में ही रहेंगे हमेशा।
ठीक है, तो ये अपडेट कैनरा बैंक का 225, 226, 229 को टच करके लौटा। 230 का एक टारगेट था, ऑलमोस्ट टारगेट को हिट किया। पहला 210 टारगेट हिट, दूसरा 230 हिट। अब आप एक काम करें, स्टॉप लॉस जो है ट्रेल कर लें, 207 208 का स्टॉप लॉस लगा लें और इंटैक्ट रहें 250 के टारगेट के लिए कैनरा बैंक में। ठीक है सर, और कोई अपडेट सर?
नहीं सर, 4 कॉल एक्टिव है हमारे पास।
सर एक बार एसबीआई की ओर सर, एक बार एसबीआई की ओर नजर दौड़ाइए सर। एसबीआई का ऐसे रिजल्ट आने वाला था, कैसा दिख रहा है अगर चार्ट के बेसिस
आ चुका है सर रिजल्ट, रिजल्ट आ चुका है, अच्छा रिजल्ट आया है इसका।
जी।
रिजल्ट आने के बाद एक अपमूव आया था स्टॉक पे शॉर्ट टर्म में रिजल्ट आते ही, बट उसके बाद एक छोटा सा करेक्शन हमें देखने को मिला है इंटरडे बेसिस पे। बट लॉन्ग टर्म और मिड टर्म चार्ट पे हमें बहुत अच्छा लग रहा है। 550 560 का लेवल आपको 10 से 15 दिन में आते हुए दिख सकता है।
ठीक है, 550 560 आने वाले 10 दिनों में दिख सकता है। डायरेक्टर साहब एक बार एसबीआई,
हाँ, इसका स्टॉप लॉस 515 516 में स्टॉप लॉस जरूर लगाना।
ठीक है, 515 516 का stop loss sir, current market price पर ले सकते हैं इसे 528।
जी, करंट मार्केट प्राइस में ले सकते हैं। मैं फाइनेंशियल सेक्टर में बुलिश हूँ अभी, तो फाइनेंस हमें अच्छा लग रहा है।
ठीक है, तो current market price 528, stop loss लगा लीजिए 515 516 का, आपको 550 560 तक के टारगेट एसबीआई में देखने को मिल सकता है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं सर। एक बार गुजरात अल्कली पर एक बार व्यू पॉइंट दे दीजिए, और खासकर अगर होल्ड करने की सलाह होगी सर तो टारगेट जरूर बताइए।
गुजरात अल्कली केमिकल सेक्टर में ये स्टॉक अवेलेबल है। बेहतरीन चार्ट, बेहतरीन फंडामेंटल्स की स्टॉक है ये। अब मगर इसमें थोड़ा सा एक हडेल है 840 का लेवल तक।
जी
840 एक बार निकल जाए तो ये ब्लू स्काई जोन में आ जाएगा। 840 अगर निकल जाए तो ये 2018 का जो इसका हाई है 920 के करीब, उसको टच करने की कोशिश करेगा। तो अभी जिसके पास है वो होल्ड रखें, स्टॉप लॉस रख दें आप, स्टॉप लॉस रख दें आप 770 के करीब एंड इसको होल्ड रखें 900 के टारगेट के लिए। 840 बहुत जल्दी निकलने का चांसेस रहेगा।
ठीक है, तो गुजरात अल्कली पर एक छोटा सर की टिप्पणी, जहां गुजरात अल्कली आपके स्क्रीन पर 815 816 पर कारोबार करता हुआ इंट्राडे में 57-58 अंकों की एक ऊपरी बढ़त भी देखने को मिल रही है। फिलहाल आप 840 का इंतजार करें, 840 के ऊपर जैसे ये मूव लेता है वहां पे आपको ये स्टॉक पिक करना है। टारगेट 920 के लिए, स्टॉप लॉस याद रखें 710 गुजरात अल्कली में आपको लगा के इंटैक्ट रहना है। बस क्रूशियल जो पॉइंट था वो 840, उस पर आपको खास नजर बनी रहनी चाहिए। सर एक बार प्राइवेट सेक्टर की बैंक की बात करें तो एक्सिस बैंक की ओर नजर दौड़ाइए। एक्सिस बैंक सर, और टेक्निकली कैसा दिख रहा है एक्सिस बैंक?
सर एक्सिस बैंक से अच्छा मुझे आईसीआईसीआई बैंक, कोटक बैंक और एचडीएफसी बैंक लगता है, तो एक्सिस बैंक को थोड़ा सा अवॉइड करें चल के ज्यादा बेटर होगा। मोस्ट बैंकिंग प्राइवेट सेक्टर बड़ी कंपनी है, सबसे ज्यादा वोलेटाइल कंपनी ये है, ऊपर और नीचे दोनों तरफ आपका स्टॉप लॉस लगने का चांस हमेशा ज्यादा रहता है इसमें।
जी ठीक है, तो थोड़ा अवॉइड करने की सलाह एक्सिस बैंक में। ठीक है सर, अगले स्टॉक की बात कर लेते हैं एक बार। पोडार पिगमेंट में आपका कैसा पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा सर? 330 का भी स्टॉक चल रहा है पोडार।
कौन, वापिस नाम बताइएगा।
मैं फिर से एक बार बता दे रहा हूँ सर, पोडार पिगमेंट। एक बार सर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा।
COD, ये तो एक्सिस बैंक दिख रहा है मुझे स्क्रीन पे।
माफी चाहता हूँ सर, थोड़ा इंटरनेट स्लो होने की वजह से दिख रहा है। एक बार फिर से देखिए सर, फ्लैश हो रहा होगा आपके नीचे लोअर बैंड में, पोडार पिगमेंट, PODDAR।
Okay ठीक है, ठीक है, एक second sir.
Ji
Chart wise sir इसको अच्छा लग रहा है, 307 308 का स्टॉप लॉस रखें और 350 से लेके 380 का लेवल आते हुए दिख सकता है। फंडामेंटल मैं इस स्टॉक को ट्रैक नहीं करता तो मैं बोल नहीं पाऊंगा।
जी
इसको 305 से लेके 310 के रेंज में स्टॉप लॉस रखें, 350 से 380 का टारगेट के लिए खेल सकते
सर, स्टॉप लॉस 310 के रेंज में बताया आपने।
हैं। जी, 305 से 10 के अंदर
ठीक है, टारगेट सर?
टारगेट आप देख लीजिए, टारगेट देख लीजिए 350 से 380, 50, 70, 80।
ठीक है सर, 350 70 80 स्टॉप लॉस आपको 310 का लगा के बने रहना है पोडार पिगमेंट में। सर अगले स्टॉक की बात कर लेते हैं, टैनला प्लेटफॉर्म 1207 पर अभी कारोबार कर रहा है, 28 अंक नीचे खिसक कर।
सर तानला प्लेटफॉर्म बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, 5G technology में, क्लाउड कंप्यूटिंग में ये काम करती है।
जी
ये हमारे क्लाइंट और हमारे दोनों के पोर्टफोलियो में बहुत निचले लेवल से है। हमने 60 रुपये से ये स्टॉक को लेना स्टार्ट किया है अभिषेक जी, एंड ये हमारे पोर्टफोलियो में आज भी है और हमें लगता है ये अभी भी मल्टीबैगर रिटर्न देने के सख्त ताकत है इनमें। अब मैं मान के चलता हूँ हमारे दर्शक या लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म के लिए लिया होगा। अगर शॉर्ट टर्म है तो 1150 के लेवल पे स्टॉप लॉस रखें और इसको होल्ड रखें। और ये 1300 के लेवल निकलने के बाद ये 1400, 1500, 1600 तीनों टारगेट आ जाएंगे 1 से 2-3 महीने के अंदर।
अगर लॉन्ग टर्म है तो कोई टारगेट नहीं दे रहा हूं, बट इसको जस्ट होल्ड रखें और इसका बिजनेस को ऑब्जर्व करते रहें क्वार्टरली बेसिस पे। हमें लगता है आने वाले टाइम पे और यहाँ से भी बेहतरीन रिटर्न दे सकता है। ऑलरेडी 24 गुना हो चुका है, 60 रुपए से लेके 1200 रुपए, तो यहाँ से और भी अच्छा रिटर्न ये दे सकता है, तो हमें ये लगता है।
ठीक है सर। सर आपने इस स्टॉक को पिक किया था जब ये 60 रुपए के करंट मार्केट प्राइस पे था?
जी जी जी,
सर बहुत इंटरेस्टिंग है सर, कब की बात है ये?
ये लास्ट ईयर हमने पिक किया था सर, 2020 के स्टार्टिंग में।
सर 2020 के स्टार्टिंग में पिक किया था।
एक मिनट,
अभी बात कर लेते हैं एक बार सर, अभी करंट मार्केट प्राइस 1200 रुपए चल रहा है
जी जी जी, 2020 के 20 में हमने मई जून में हमने इसको लिया था
सर। 2020 के मई जून में आपने लिया था सर। इतना अच्छा स्टॉक पिकिंग सर, मतलब 60 रुपए का स्टॉक आज 1200 रुपए। लोकेश सर
सर। आपको मैं आपको एक गोल्डन चीज बताता हूँ आपको।
जी
इसका मंथली चार्ट खोलो आप, इसको मंथली में खोलो, आपको दिख जाएगा क्यों मैंने लिया था।
बोलिए तो। जी सर,
और इसको जूम इन करो आप स्टॉक को,
हाँ एक बार कीजिए। जी
और जूम इन करके रीसेट कर लीजिएगा चार्ट को, चार्ट रीसेट नहीं है।
ओके, एक बार रीसेट कीजिए चार्ट को। जी
अब ये देखो, इस जगह पे देखो आप, कंसोलिडेशन हुआ था कितने साल का, ये 10 साल का कंसोलिडेशन होने के बाद इस जगह पे ब्रेकआउट आया था 2000 जून जुलाई में।
जी सर। एक मिनट सर, ये और अच्छे से माफी चाहता हूँ, अब अच्छे से दिखेगा सर। जी सर बताइए।
10 साल का 2009 से लेके 2020 तक का टाइम फ्रेम देखो, करेक्ट।
जी
इसके बाद आप इसको आप देखो, जब जून में इसका जून 2020 का ब्रेकआउट देखो, आपको समझ में आएगा सर। आप बोलोगे तो मैं अपने चार्ट पे दिखाऊं, ज्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। सेम चीज है चार्ट तो, इसको जूम इन जूम आउट को मैं आपको अच्छी तरह से दिखा पाऊंगा।
जी सर, वैसे सर एक ब्रेकआउट जो आप बता रहे हो वो दिख रहा है स्क्रीन पर, शायद आप बात करें।
जी, इस जगह पे, हाँ थोड़ा सा इधर लेके आओ आप सर, 2020 के करीब लेके आओ आप, जून के करीब, 2020 जून के करीब,
जी डायरेक्टर साहब कर्सर को पीछे जून के तरफ और पीछे लाइए, दिसंबर।
2020
डायरेक्टर साहब एक बार गुजारिश है, जून के तरफ एक बार कर्सर को लाएं आप, एक दिसंबर दिखा रही है।
2020 के सर, उल्टा जा रहे हो सर,
एक, हाँ
और लेफ्ट जाना आपको।
और लेफ्ट।
चार्ट को छोटा कर लो, जूम इन कर लीजिए सर, जूम इन आउट नहीं करना है।
सर मार्केट के 3 मिनट आखिरी के बचे हुए हैं इस पर। वैसे सर ये हमारे मेरे रडार में तो ये रहेगा स्टॉक, अगली जब आपसे चर्चा होगी फिर इस पे जरूर चर्चा करेंगे कि 60 रुपए का शेयर पिक कैसे किया, स्ट्रेटजी क्या थी आप।
सर आपको एक और मैं आपको सर ये डिस्क्लेमर है हमारे पोर्टफोलियो में, पहले मैं डिस्क्लेमर दे दूं, जो 3 हमने स्टॉक बताए हैं दिवाली टू दिवाली, वो मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में, मेरे पार्टनर के पर्सनल पोर्टफोलियो में, एज वेल एज हमारे कस्टमर के पोर्टफोलियो में है लॉन्ग टर्म बेस पे।
जी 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 जी
अब अभी एक शेयर के बारे में बात कर रहा हूं सर, वो क्योंकि हमने अभी लिया है तो मैं इसको बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं दे सकता।
जी।
जस्ट मैं आपको चार्ट शो कर रहा हूं आपको। आप TV network 18 broadcast खोलिए,
एक बार नेटवर्क 18 ब्रॉडकास्ट को खोला जाए डायरेक्टर साहब।
मंथली चार्ट पे ही, मंथली चार्ट पे ही, और इसको आप मिनिमाइज कीजिए।
जी
हमने इसको 60 रुपए में पिक किया अभी।
ओके
थोड़ा सा चार्ट को मिनिमाइज कीजिए, मिनिमाइज में in the sense zoom in कीजिए सर, जूम आउट नहीं, जूम इन, जूम इन जी जी, और छोटा कीजिए इसको,
जी जी सर।
और छोटा कीजिए थोड़ा सा। आप देखिए यही आपको देखने को मिलेगा तानला में, जो हमने 2020 में तानला में चूज किया था, यही ब्रेकआउट आपको इसमें आते हुए दिख रहा है।
ओके जी।
मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ये उतना हो जाएगा, उस टाइम पे हमें भी नहीं पता था ये 1200 हो जाएगा, तो हम सब कुछ बेच के वही ले लेते। ऐसा नहीं होता है, बट हमें लगता है अच्छा ब्रेकआउट है तो हम वहां से एंट्री करते हैं और अपना स्टॉप लॉस को ट्रायल करते जाते हैं।
सबसे बड़ी चीज है स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए आप स्टॉक में बने रहते हैं, ब्रेकआउट का।
हम प्रॉफिट को हजम नहीं करते, प्रॉफिट को आने देते हैं और स्टॉप लॉस को ट्रायल करके ऊपर लेके जाते हैं।
जी
यही स्ट्रेटेजी लॉन्ग टर्म में आपको हेल्प करती है। आप ट्रेडिंग नहीं करके अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो चार्ट देख के भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपको लॉन्ग टर्म ट्रेंड ढूंढना है एंड उसको ट्रायल करते हुए आपको स्टॉप लॉस लेके जाना है। स्टॉप लॉस थोड़ा वाइड रखना चाहिए, अदरवाइज स्टॉप लॉस हमेशा ट्रेडिंग में एसएल हो जाएगा।
सही है, स्टॉप लॉस पे थोड़ा वाइड रखे वरना कहीं ना कहीं ट्रेडिंग में हिट हो सकता है। फिलहाल मार्केट बंद, लेकिन जो हमारी चर्चा हुई थी टैनला पर, उस पर आगे सर से आगे हमारी कभी मुलाकात होगी शो में, तो हम जरूर एक बार इस स्टॉक को देखेंगे और चार्ट पैटर्न को भी अच्छे से समझेंगे, आपको भी एक अच्छी ब्रीफ, एक अच्छा नॉलेज देखने को मिलेगा। फिलहाल ओके सर, शो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद sir।
Thank you sir, thank you Abhishek.